नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आलोक और आप देख रहे हैं कुरूक्षेत्र। UTTAR PRADESH में जब से मदरसों को लेकर सर्वे का काम शुरू हुआ तब से मदरसे सुर्खियों में हैं और अब केंद्र सरकार आ रही हैं सामने और इस बीच स्कॉलरशिप को लेकर के आदेश भी जारी कर दिया गया है। अब सवाल तमाम सारे उठ रहे हैं, अचानक इस फैसले को किस नजरिए से देखा जाए। विपक्ष भी अपनी बात कह रहा है और जो मुस्लिम धर्मगुरु हैं उनकी भी लगातार प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। सबसे पहले जरा प्रतिक्रियाएं सुनवाना चाहेंगे, फिर अपने दर्शकों से आगे चर्चा करेंगे।
तीन परसेंट बच्चे मुसलमानों के मदरसे में पढ़ते हैं। मदरसे में जिन शिक्षकों को सरकार तनख्वाह देती है, दो हज़ार सत्रह के बाद सिर्फ नौ महीने की तनख्वाह शिक्षकों को दी गई। तो ना उन मदरसा बोर्ड के स्कूलों की बिल्डिंगें ना सरकार की हैं, ना उसके ऑपरेशन सरकार के हैं, ना वहां का रख रखाव सरकार का है। तो जो स्कॉलरशिप सत्तर रुपया महीना मिलती थी पिछली सरकारों की वजह से, सरकार ने उसको भी बंद करने का काम कर दिया।
तो जो केंद्र सरकार का जो निर्णय है, प्रदेश सरकार उसको लागू करेगी। प्रदेश सरकार कल्याणकारी सरकार है और जनता का कल्याण करना मुख्य ध्येय है योगी सरकार का। तो बच्चों के साथ खिलवाड़ उनके भविष्य से किसी भी प्रकार नहीं की जाएगी। इन बच्चों का भविष्य अंधकार में नहीं होने देगी योगी सरकार। जो भी उनके शिक्षा के उन्नयन के लिए जो भी काम करना होगा उसे किया जाएगा।
राइट टू एजुकेशन का जो दायरा है वो मदरसों पे नाफिज नहीं होता है। दो हज़ार नौ में राइट टू एजुकेशन एक्ट आता है, दो हज़ार बारह में अमेंडमेंट होता है कि मदरसा और वैदिक पाठशालाएं राइट टू एजुकेशन के दायरे में नहीं आती हैं। तो पहला सवाल तो यही है कि मदरसे किस बुनियाद पर इसमें शामिल किए गए हैं नोटिस में। ये तो सवाल जवाब इसका वही लोग दे सकते हैं जिन्होंने नोटिस जारी किया है कि हर सरकार का बेसिक मकसद होना चाहिए, बेसिक हदफ होना चाहिए कि किस तरह से तालीम को आम किया जाए, तालीम को फ़रोग़ दिया जाए और वो तबक़ात जो फाइनेंशियली वीक हैं, कमज़ोर हैं, उनको फ्री ऑफ कॉस्ट तालीम दी जाए। इसमें सबको मुझे लगता है सारी सरकारों की प्रायोरिटी यही होती है।
तो मदरसों में स्कॉलरशिप बंद के बाद आपने प्रतिक्रियाएं सुनी, तमाम सारे तर्क दिए जा रहे हैं। बात सुविधाओं की हो और सबसे बड़ी बात यह है कि किस तरीके से शिक्षा के अधिकार का तर्क दिया जा रहा है। ऐसे तमाम सारे सवाल हैं जो आज आए हुए मेहमानों से जानेंगे और समझेंगे। जल्दी से आए हुए मेहमानों से अपने दर्शकों का तारुफ करा देते हैं। हमारे साथ प्रभाकर पांडे जी हैं, कांग्रेस नेता। प्रभाकर जी नमस्कार, बहुत बहुत आपका स्वागत है। साथ ही साथ विद्या गौतम जी हैं, बी एस पी नेता। विद्या जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है। और विनय सिंह बिन्नू जी हैं, सपा नेता हमारे साथ। विनय जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है। इसके अलावा भी बी जे पी से हमारे साथ जुड़ेंगे अशोक पांडे जी।
फिलहाल मैं सबसे पहले आज विनय सिंह बिन्नू जी आपके पास आ रहा हूं। विनय जी, पिछली सरकारों ने अगर बात करें तो मदरसों को लेकर के, उनके उन्नयन को लेकर के लगातार उनको किस तरीके से सुविधाओं को लेकर के बढ़ावा दिया, लेकिन तब से ये बात लगातार सामने आ रही थी जब से सर्वे कराया गया था, लेकिन उसके बाद आज इस फैसले को लेकर के जब केंद्र सरकार ने स्कॉलरशिप बंद कर दी, कैसे देख रहे हैं आप?
देखिए, <clears throat> मदरसों के ऊपर जो भी कार्रवाई अभी तक रही है, कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी द्वारा प्रदेश में और देश में एक भय का वातावरण व्याप्त करने का प्रयास है, क्योंकि देश को कहीं ना कहीं बांटने का इनका एक प्रयास है कि देश को बांटा जाए जिससे इनकी राजनीति, वोट की राजनीति इनकी सेट हो सके, क्योंकि काम तो इन्होंने किया नहीं कोई।
हाँ हाँ। हम्म
और रही बात स्कॉलरशिप की, तो देखिए स्कॉलरशिप होता क्या, पहले इसको समझना पड़ेगा।
हम्म हम्म
स्कॉलरशिप वो होता है, अभी जैसे कि कहा गया है कि जूते और बैग और क्या कहते हैं मिड डे मील सब फ्री मिलता है, तो स्कॉलरशिप की क्या आवश्यकता।
हम्म
स्कॉलरशिप होता क्या है? स्कॉलरशिप वो चीज है जो किसी भी छात्र को, ऐसे परिवार के छात्र को जो कि आर्थिक रूप से बहुत कमजोर है, जो जो कि उनकी व्यवसाय जैसे कि सफाई कर्मी हो गए और जो चमड़े का व्यवसाय करने वाले जो बहुत आर्थिक रूप से कमजोर है, उनको स्कॉलरशिप इसलिए दिया जाता है कि उनके बच्चों का बौद्धिक स्तर कहीं ना कहीं बढ़ सके।
हम्म हम्म हम्म
केवल पढ़ाई लिखाई में जूता चप्पल और कॉपी किताब इन सब चीजों से ही किसी बच्चे के आप बौद्धिक स्तर को नहीं बढ़ा सकते। उसके लिए और भी तमाम सुविधाएं होती हैं जिसके लिए स्कॉलरशिप दिया जाता है। तो यह सरकार कहीं ना कहीं, हमारा मानना है कि यह छात्र और युवा और परिवार के खिलाफ है।
जी। हम्म
पता नहीं इस, इस सरकार को क्या दिक्कत है, परिवार और बच्चों से इसको बड़ी दुश्मनी है, क्योंकि परिवार आप देख लीजिए जिस तरह से महंगाई बढ़ी हुई है, हर परिवार का बजट बिगड़ चुका है, बच्चों के ऊपर इस तरह से स्कॉलरशिप हो या उनके पढ़ाई के अधिकार को छीनने का काम, गरीब जो किसी तरीके से अपने बच्चों को पढ़ाने का काम कर रहे थे उनके खिलाफ इनका यह कार्य कतई निंदनीय है।
जी। हम्म हम्म बिल्कुल, उन बच्चों की कहीं ना कहीं शिक्षा प्रभावित होगी सीधे तौर पर। प्रभाकर पांडे जी, जरा मैं आपकी भी टिप्पणी लेना चाहूंगी वजीफे पर किस तरीके से लगातार जो सियासत हो रही है और धर्मगुरु भी खफा खफा नजर आ रहे हैं, मैं आपकी टिप्पणी चाहूंगा प्रभाकर जी।
आलोक जी, जब प्रदेश सरकार मदरसों की जांच करानी शुरू की, विरोध हुआ कि भाई मदरसों की जांच क्यों?
हाँ। हम्म हम्म
प्रदेश सरकार के मंत्रीगण, नेता, इनके प्रवक्ता ये सफाई देते फिरते थे कि मदरसों में बुनियादी सुविधाओं को बढ़ाने के लिए बच्चों की एक हाथ में लैपटॉप और कंप्यूटर और दूसरी हाथ में कुरान, इसके लिए प्रयास किया जाए किया जाएगा।
हम्म कुरान कंप्यूटर। हम्म हम्म
उसकी परिणति क्या निकली आज कि जो मिनिमम स्कॉलरशिप है वो भी बंद कर दी गई। अब इनका देखिए, अभी इनके काबिना मिनिस्टर बोल रहे थे धर्मपाल सिंह जी कि ये हितकारी सरकार है।
हम्म
भाई ऐसा है कि कोई बात कहने में कितने दिन तक कितने दिन तक जनता से, जनता की भावनाओं से आप खिलवाड़ करेंगे। भाई कल्याणकारी सरकार है ये, तो क्या उस स्कॉलरशिप को बंद कर देने से वो सरकार अत्यधिक कल्याणकारी हो गई?
हम्म
आलोक जी इसमें है क्या, मुख्य बिंदु पर आइए, इसमें रहस्य क्या है?
हाँ हाँ ठीक ठीक ठीक, जी जी।
ये मदरसे का स्कॉलरशिप बंद करना इनकी सोची समझी रणनीति है कि जब मदरसे का स्कॉलरशिप बंद की जाएगी फिर इस पर हर जगह डिबेट होना शुरू होगा, तमाम लोग विरोध करना शुरू करेंगे।
हम्म
तो जिस जिस फील्ड का एक खिलाड़ी है तो वो, वो उन, इनका खेल जो है उस फील्ड में सुशोभित होना शुरू हो जाएगा।
हम्म हम्म अच्छा, ठीक है।
इनका उद्देश्य क्या है? इनका उद्देश्य क्या है कि टारगेट करना, कि जब इनको प्रताड़ित की भावना से ग्रसित करेंगे तो एक वर्ग हमारे लिए आह्लादित होगा कि हाँ हाँ अब ये सरकार ठीक कर रही है।
हम्म हम्म हम्म
इनका कोई उद्देश्य नहीं है, न तो इनको स्कॉलरशिप बंद करने का मतलब है, न तो स्कॉलरशिप चालू करने का मतलब, कोई इनका प्रयोजन कुछ कहीं और होता है।
हम्म अच्छा, यानी कि एक खास वर्ग को टारगेट करने के लिए किया जा रहा है। ठीक है, चलिए आपने अपनी बात रखी, मैं विद्या गौतम जी के पास आ रहा हूं। विद्या गौतम जी, लगातार पिछले आपकी सरकार भी बी एस पी किस तरीके से मदरसों को लेकर के, उनकी साफ सफाई, उनकी सुविधाओं को लेकर के कई बार सरकार पर निशाना साधती आई है, इस पर जरा आपकी टिप्पणी चाहूंगा।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, जैसे कि हम सब जानते हैं कि बहन मायावती जी ने अपने शासनकाल में सैकड़ों मदरसों को मान्यता तक भी दी थी और जब से ये सरकार इस वक्त पे पिछले कई महीनों से लगातार कि मदरसों की जांच होगी, वो कैसे है कैसे नहीं, उनकी जांचों में तमाम तरह की बातें निकल के आई, मीडिया में भी बहुत डिबेट, जैसे अभी पांडे साहब ने कहा भी कि वो एक वर्ग विशेष की, एक विशेष धर्म की राजनीति कर करके अपने लोकतंत्र को, अपनी लोकतंत्र को खत्म करना चाहते हैं, क्योंकि लोकतंत्र सभी के लिए होता है।
हाँ। हम्म हम्म
तो अब इन्होंने एक काम कर लिया कि ये जो आपने ये जो निर्णय सुनाया आज, ये जो निर्णय बताया कि हम स्कॉलरशिप बंद करेंगे, तो जाहिर सी बात है कि हिंदू मुस्लिम वाला इनका एजेंडा बहुत ऊपर तक जाएगा। और इसमें बहन मायावती जी लगातार कह रही हैं कि आप मदरसों में जाकर के वहां पे उनकी बेहतर कार्यों को देखकर उनको प्रोत्साहन देने के बजाय, आप उन्हें प्रोत्साहन देने के बजाय, उनको आगे बढ़ाने के बजाय आप उनको वहां के मदरसों को बंद कर रहे हैं, जो बच्चे शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, जो आगे बढ़ेंगे, जो देश का भविष्य है, जो तरक्की करेंगे।
हम्म
तो आपने इस तरह से मदरसों को प्रस्तुत कर दिया इस सरकार ने, डबल इंजन की सरकार ने, कि आप मदरसों को लेकर के लोगों के अंदर एक भय जैसा पैदा हुआ, मदरसों में पता नहीं कौन सी शिक्षा दी जाती होगी, जबकि वहां पे बच्चों के भविष्य की शिक्षा दी जाती। आप वहां जाते, जांच करते कि जो बेहतर थे उनको प्रोत्साहन देते, तो लगता कि हाँ प्रदेश में सरकार सभी के लिए कुछ करना चाहती।
हम्म जी।
आप फिर क्यों नारा लगाते हैं कि सबका साथ है सबका विकास है? कहाँ दिख रहा है आपका सबका साथ सबका विकास?
चलिए, बड़े तमाम सारे सवाल उठ गए।
सब कहाँ पे दिख रहा है इनका सबका साथ और सबका विकास?
देखिए अशोक पांडे जी भी हमारे साथ जुड़े हैं। अशोक जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा आपको। और प्रभाकर जी की आपने बात सुनी, विनय जी की बात सुनी, विद्या गौतम मैडम की भी आपने बात सुनी होगी। अब तमाम सारे सवालों का जवाब देखिए, कोई एक सवाल नहीं है, त, सवाल तमाम सारे हैं जिन तमाम सारे सवालों के आपको जवाब देने हैं अशोक जी, और कोई भी ऑप्शन नहीं है, देखिए कोई भी चॉइस नहीं है कि ऐसा फैसला क्यों लिया है, क्या जल्दबाजी में लिया गया है और ये खास वर्ग को टारगेट किया गया है। अब अगली आवाज आपकी।
दें, ये इन लोगों ने अनर्गल प्रलाप किया है। सबसे बड़ी बात है कि इन लोगों ने अपना एजेंडा कसरा चलाना शुरू कर दिया। ये लोग शुरू हो गए मुस्लिम बंधुओं को भड़काना, जो इनका तुष्टिकरण का वोट है ये अपनी तरफ करने के लिए सारे दल शुरू हो गए भड़काना। मेरा ये मानना है कि सबका साथ सबका विकास वाली सरकार है।
हम्म
मदरसों की जांच हम इसलिए करा रहे थे कि हम उनकी व्यवस्था सुसज्जित करें, उनको कंप्यूटर दें।
हम्म
और हम हिंदू मुसलमान अगर करते, हमारी जो भी योजनाएं हैं आपको हिंदू मुस्लिम दिखाई दे रही है। हमने अगर जनधन योजना लाया तो हम क्या हम हिंदू मुस्लिम कर रहे थे? हमने गरीबों को मकान दिया, हम हिंदू मुस्लिम कर रहे थे। आ, वो आयुष्मान हिंदू मुस्लिम कर रहे थे। हमने अस्सी करोड़ लोगों को दिया, वैक्सीनेशन
नहीं आ,
अशोक पांडे जी, अशोक पांडे जी से मेरा एक सवाल है।
किया, हम हिंदू थे।
अशोक, मैं बिल्कुल कहना चाहूंगी सर कि बहुत बड़ा सवाल है कि आप कह रहे हैं कि हम विकास कर रहे हैं, तो आपने बंद क्यों करी है स्कॉलरशिप बच्चों की?
और सबसे हिंदू मुस्लिम ये लोग कर रहे हैं, मुसलमान बंधुओं को भड़काने लगे, मुसलमान मुसलमानों को बुला के हैं जो गरीब
आवाज ही नहीं जा रही।
चलिए, आपने अशोक जी, मैं ये नहीं कह रहा हूं, आपने तमाम सारी योजनाएं शुरू की, उनको मूर्त रूप दिया, लेकिन यहां पर बैठा पैनल और विपक्ष समूचा ये जानना चाहता है कि विद्या जी भी कि बंद क्यों की, आप
मुसलमान है, पिछड़ा मुसलमान है, उसकी व्यवस्था हम करें। इससे मुसलमान खुश हो रहे हैं तो अभी भड़काना शुरू कर दिए।
ब...
तो सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं, ये तो सुविधाओं से महरूम किया जा रहा है। इस सवाल का जवाब जरा बता दीजिए।
देखिए निश्चित तौर पे देखिए निश्चित तौर पे बंद है तो उसकी कोई अलग से व्यवस्था होगी।
जी हाँ
हम हम निश्चित तौर पे मदरसों को सुनिए, देखिए उसके उसके अलावा कोई अतिरिक्त व्यवस्था होगी, उससे अच्छी व्यवस्था हम करेंगे।
लेकिन बंद क्यों किया गया अशोक साहब? हमारा सवाल यह कि बंद क्यों किया गया?
दूसरी बात, उसको सुसज्जित करेंगे, अच्छा बनाएंगे। मुस्लिम जो बच्चे हैं उनको भड़काने का कुप्रयास जो ये लोग करते हैं, उनके हाथ में कंप्यूटर देंगे।
अशोक जी, सवाल इस बात का है कि बुनियादी शिक्षा से जो वहां पे मदरसों में दी जा रही है उसको आप ऐसा प्रस्तुत करें जैसे वहां आतंकवाद की शिक्षा दी जा रही हो।
यह मुल्क यह मुल्क तुलसी का है, यह मुल्क तुलसी का है तो कबीर का भी है। ये लोग कबीर के हाथ में तमंचा थमाना चाहते हैं और हम कबीर के हाथ में कंप्यूटर थमाना चाहते हैं।
जी। अच्छा विनय जी, कुछ अच्छा करने के लिए, लेकिन सवाल ये कि कुछ अच्छा करने के लिए आप क्या चीजों को बहुत खराब कर लें क्या?
देखिए देखिए अभी जो हमारे बीजेपी के बड़े भाई कह रहे थे ना, सबका साथ सबका विकास, ये देश का, प्रदेश का सत्यानाश, युवाओं का बंटाधार करने वाली सरकार है।
ये आश्वासन दिया जा रहा है। जी हाँ हम्म
ये उद्देश्य विहीन सरकार है, इनका कोई उद्देश्य नहीं है, न किसी का साथ न किसी का विकास। इनका सिर्फ एक ही हमेशा एजेंडा रहता है कि वोट की राजनीति को कैसे सेट किया जाए। वोट के लिए इन्हें देश को भी तोड़ना पड़े, देश को भी तोड़ना पड़े, देश को बर्बाद करना पड़े
यही तो आप कर रहे हैं मुसलमानों भड़का, यही काम ये लोग
लेकिन
तो ये करने
करेंगे।
वो तो कह रहे हैं ना चीजों को और बेहतर किया जाएगा।
के, मेरी बात सुनिए, मेरी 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 बात सुनिए,
हम्म
ये इसी देखिए मुस्लिम बंधुओं को भड़का रहे हैं, हमारे ऊपर आरोप लगा रहे हैं, लेकिन तुष्टिकरण की नीति कर रहे हैं, दिखाई दे रहा।
बर्बाद करना पड़े उससे ये पीछे नहीं रहेंगे। इन्होंने कहा ना कि अभी हमने यह प्रयास किया कि एक हाथ में कुरान और एक हाथ में कंप्यूटर होना चाहिए, तो यह काम माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे अखिलेश यादव जी ने बहुत पहले से प्रारंभ किया था। हर छात्रों के हाथ में एक एक कंप्यूटर थमाने का काम किया था।
अखिलेश यादव एम आई करते हैं और एम आई करते हैं और आतंकवादियों का भी समर्थन करते हैं।
इन्होंने कहा था टैबलेट देने के लिए, इनकी तमाम चुनावी घोषणाएं रही हैं, लेकिन आप बताइए कितने लोगों को इन्होंने टैबलेट बांटा।
बनारस के बम विस्फोट कांड जब होता है उसके आतंकी वलीउल्लाह पर से मुकदमा वापस लेते हैं।
ये झूठी सरकार है, ये छली सरकार है, ये झूठ बोलते हैं, ये लोग झूठ की पाठशाला चलाते हैं, ये झूठ का एजेंडा तय करते हैं कि देश को, प्रदेश को कैसे बांटा जाए, क्योंकि हम एक अखंड भारत की परिकल्पना करते हैं, यह खंडित भारत की परिकल्पना करने वाले देश को तोड़ने वाले लोग हैं।
अखिलेश क्या बात करेंगे? इनका हाथ तो आतंकवादियों के साथ भी है, सारी मुस्लिम वोट की खातिर।
इनका ये एजेंडा ही रहा है कि जैसे अंग्रेजों का रहा कि कैसे लोगों के अंदर बंटवारा किया जाए, कैसे लोगों को तोड़ा जाए, तब जाकर के गद्दी और सत्ता हासिल किया। इनका एक ही लक्ष्य रहता है कि यह सत्ता हासिल करना।
क्यों हर चीज को हम आखिर सियासत से जोड़ते हैं? क्यों हम अखंड भारत की बात कर रहे हैं, खंड खंड की बात कर रहे हैं? हम बात क्यों नहीं यहां पर श्रेष्ठ भारत की बात करते हैं, एक भारत श्रेष्ठ भारत की बात करते हैं?
सुनिए सुनिए,
ये संदेशा क्यों नहीं जा रहा है आखिर? जी जी अशोक जी, हाँ ठीक है अशोक जी, विद्या जी आपसे एक सवाल करना चाह रही बी एस पी के, जी सुनिए।
अशोक पांडे जी से मेरा सबसे बड़ा सवाल है कि आप मेरे सवाल का जवाब पांडे साहब आप दे दीजिए।
हाँ
अशोक पांडे साहब पहले मेरे सवाल को सुनिए और आप फिर जवाब दीजिए कि आप कहते हैं, आपकी पार्टी कहती है अखंड भारत बनाना चाहते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल को लेकर के आप गुजरात में लोग पूरे देश में खूब भुनाने का काम करते हैं। आप कहते हैं हम सबका साथ सबका विकास करेंगे, फिर ये मुस्लिम्स के साथ में इस तरह का दुर्व्यवहार, जो शिक्षा, जो बुनियादी शिक्षा जहां बच्चियां भी पढ़ती है, बच्चे भी पढ़ते हैं, लड़के और लड़कियां, और जहां पे एक शिक्षा की बुनियाद रखी जाती, आप उन मदरसों को देखते, अगर उनमें कुछ कमियां होती तो आप उनको बढ़ावा देते, तो हम जानते कि आप लोकतंत्र की परिकल्पना करना चाहते हैं।
जी ठीक है,
आप तो वहां पे जाकर के आप उससे,
चलिए इस सीधे से सवाल का सीधा सा जवाब
देखिए
इस सवाल का जवाब मुझे आपसे चाहिए।
जल्दी से दे दीजिए कि सुविधाएं थी उनमें जो सर्वे कराया सुविधाएं होनी चाहिए थी और उनको बेहतर किया जा सकता था, लेकिन यहां पर तो चीजें कुछ और ही सामने आई।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आपने तो स्कॉलरशिप ही बंद कर दी, सबसे बड़ा।
अशोक जी जल्दी से कट टू कट सवाल का कट टू कट जवाब जल्दी से।
देखिए
जी जी
बिल्कुल
देखिए हम बेहतर बनाने के लिए ही हमने किया है। रही उन लोगों के अनुदान की बात, तो निश्चित तौर पे उससे अच्छी व्यवस्था हम करेंगे। आप देखिएगा, हम हम जानते हैं कि इस मुल्क को तुलसी कबीर मिल के चलाएंगे, ये लोग कबीर को भड़काएंगे। अखिलेश यादव के अभी प्रवक्ता बोल रहे थे, ये लोग तो वलीउल्लाह जो आतंकी था उसको से मुकदमा वापस ले रहे थे। अरे साहब, मुस्लिम वोट की खातिर हमारे मुस्लिम बच्चों के हाथों में कट्टा मत थमाओ।
अच्छा अशोक जी, एक सवाल का जवाब दे दीजिए। आपने कहा कुछ और बेहतर करेंगे, ठीक है, आप वो भी बता दीजिए क्या बेहतर करेंगे, क्योंकि स्कॉलरशिप के लिए नवंबर में आवेदन किए जाते हैं, उन लोगों ने आवेदन भी कर दिए, उन लोगों को कितनी निराशा हाथ लगी, अब उनके लिए क्या कुछ आगे प्लान
बेहतर क्या करेंगे वो बताइए, बेहतर क्या करेंगे ये बताइए आप।
देखिए
आ, आ,
है ये भी तो बताइए आप मुझे, ताकि मैं ब्रेकिंग
और आपने एक और
आवेदन आवेदन तो हमारे देश के युवाओं ने भी किया था सेना में
न्यूज चला दूं अभी यहाँ पर। अशोक जी ने उनकी बेहतरी के लिए घोषणा की, जल्दी
निश्चित
भर्ती के
से, ठीक है
तौर पे
लिए।
चलिए भाई, हाँ राजनीति नहीं, जल्दी से अशोक जी इस सवाल का जवाब दे दीजिए मेरे,
अशोक
देखिए निश्चित तौर पे हम वो जो आपका अनुदान की बात है, निश्चित तौर पे उससे भी अच्छी व्यवस्था हम
क्योंकि
अरे व्यवस्था क्या है बताइए?
करेंगे। नहीं करेंगे तो ये लोग तीन लाख
कुछ देने से पहले, लेने से पहले पहले देने की बात की जाती है। आप क्या दे रहे हैं? आप केवल झूठ परोस रहे हैं।
हम देने वाले लोग हैं, हम लेने वाले लोग नहीं हैं।
आप देश को तोड़ना चाहते हैं। आपने छात्रवृत्ति बंद करके कोई जन
खाली मुस्लिम भाइयों का वोट ले लें और राज करते रहे पूरे
चलिए
कल्याणकारी कार्य नहीं किया है।
परिवार के लोग, हम ऐसे नहीं हैं।
नहीं नहीं, आ, आप बताएं तो आप क्या दे रहे हैं? आप बता क्यों नहीं रहे हैं? आप झूठ बोलते हैं। आप केवल आप केवल लोगों के अंदर भय का वातावरण पैदा करना चाहते हैं।
हम सब कुछ देंगे, हम मदरसों को सारी व्यवस्था देंगे, मदरसों की व्यवस्था सुसज्जित करेंगे, मुस्लिम बच्चों की पढ़ाई अच्छी करेंगे, आधुनिक तकनीक से पढ़ाई की व्यवस्था करेंगे, कंप्यूटर देंगे
आप झूठे लोग हैं। आपके पास कोई एजेंडा नहीं है। आपके पास देश के कल्याणकारी, प्रदेश के कल्याण कल्याण के लिए कोई एजेंडा नहीं है। सिर्फ आप झूठ की राजनीति, आप केवल झूठ बोल करके
चलिए
और निश्चित
आप सत्ता तक पहुंचने
झूठ और सच का फैसला हम लोग
तौर पे
की बात करते हैं।
यहां पर करने के लिए नहीं बैठे हैं।
उनको और अच्छी व्यवस्था देंगे।
हम चाहते हैं कि कुछ तथ्यपूर्ण
आप देखते रहिएगा।
बताएं तो, बताना चाहिए ना।
चीजें निकल करके आए। जब हम बात कर रहे हैं उन
अशोक
अभी तक क्या पांडे जी
हजारों
अशोक साहब से
ने बताया?
छात्रों को लेकर के जी
अशोक
अभी तक बताया इन्होंने?
जिनकी स्कॉलरशिप बंद हुई है, उनकी बेहतरी के लिए क्या।
सर, सर बिल्कुल।
मैं एक बार प्रभाकर जी के पास आता हूं। प्रभाकर जी, किसने क्या किया, किसके काल में क्या हुआ, लेकिन हम बेहतरी के लिए हमेशा बात करते हैं। और जब स्कॉलरशिप को लेकर के बात करें, बहुत अहम सवाल है प्रभाकर जी, मैं इसलिए आपसे कर रहा हूं कि जब स्कॉलरशिप को लेकर के हम चर्चा करें, इसके पीछे तर्क यह दिया जा रहा है शिक्षा का अधिकार, जबकि एक अभी हम मुस्लिम धर्मगुरु को सुन रहे थे कि शिक्षा के अधिकार के तहत जब हम बात करते हैं तो इसमें मदरसे नहीं आ रहे, ना ही इसमें कोई भी धार्मिक शिक्षा कोई भी आ रही, चाहे वो वैदिक पाठशाला को लेकर के। इस चीज को जरा मैं आपसे समझना चाहूंगा।
आलोक जी, विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशान परपीडनाय। विद्या कभी भी हो विवाद के लिए न हो, धन जो हो वो अभिमान के लिए न हो, और अगर शक्ति हो तो दूसरे को पीड़ा पहुंचाने के लिए न हो। आलोक जी, अगर भारतीय जनता पार्टी पार्टी की सरकार है, अगर आपके पास पांडे जी शक्ति है तो दूसरे को पीड़ित करने के लिए नहीं होनी चाहिए। आइए आलोक जी, बहुत अच्छे कुमार कुम्हार कारीगर की तरह आप घड़े का निर्माण करना चाहते हैं, नीचे एक हाथ की दीठी देकर दूसरे हाथ से थापी मारकर। लेकिन पांडे जी, बहुत मुझको क्षोभ है, मुझको कष्ट है, मुझको खेद है कि जो दीठ लगी हाथ है वो खुद ही आपकी ब्रेक है, खुद टूटी हुई है, जिसे कि थापी मारते ही घड़ा वह फूट जाता है। आप यही कर रहे हैं। बहुत अच्छी बातें आप कर रहे हैं कि मैं नई योजना लाऊंगा, नया विकास करूंगा।
हम्म
फिर आलोक जी उसी जड़ में जा रहा हूं।
हम्म हम्म हम्म
यही उनकी बुनियाद है, यही इनकी फितरत है। सिर्फ एक फितरत है, कि स्कॉलरशिप बंद करेंगे, राष्ट्रीय खबर बनेगी, टीवी चैनल्स डिबेट करेंगे और हमारी हथियार की धार कहीं कुंद न पड़ जाए, उसकी तीक्ष्णता कम नहीं होगी। और पांडे जी, ये भारतीय जनता पार्टी की यह जो है अविवेकपूर्ण बयानबाजी ये कभी शोभायमान नहीं हो सकती कि विपक्षी पार्टियां तुष्टिकरण की राज।
ये इनकी भावना जाकी रही भावना जैसी हरि मूरत ऐसी की तैसी।
पांडे सुन ले कि सुनिए पांडे जी, भाई लड़ाई करने के उसमें नहीं हूं पांडे जी, लड़ाई करने के लिए हमारे बैठे हैं सपा के प्रवक्ता, आपको अभी होश में कर दे रहे हैं आपको नहीं, यही आपको होश में करेंगे।
नहीं, वो भी तथ्यपूर्ण बात कह रहे हैं भाई, हम सब लोग अपनी अपनी बात रख रहे हैं। जी जी, नहीं लड़ाई और जीत की कोई यहाँ पर बात नहीं है।
अच्छी नहीं, अच्छी बात कहूंगा, अच्छी बात कहूंगा पांडे जी तो लगेंगे आप उसमें बीच में बोलने लगते हैं।
जी जी चलिए जी
आप ध्यान से सुनिए, आपके अंतःकरण को यह स्पर्शित होगी मेरी बातें। फिर रात में सोचिएगा अकेले होकर कि अभी डिबेट में खाली मैं झूठे बोल के आया हूं, तो मने मन कहिएगा अहम मिथ्या नम बद, आज से मैं मिथ्या भाषण नहीं करूंगा।
जी बिल्कुल।
पांडे जी आप जान लीजिए, आलोक जी एक सेकंड और समय लूंगा। आप बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, बहुत विकास कर रहे हैं पांडे जी। अगर बढ़िया काम करते, बढ़िया विकास करते तो हम लोगों को कोई जो है पागल कुकुर नहीं कहता है पांडे जी। देसी में सुनिए कि आपका विरोध करें।
फिर तब हम जीत के आ रहे हैं ना, और आप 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 प्रासंगिक हो गए हैं।
आ, अरे अरे भाई, भारतीय जनता पार्टी की सरकार विपक्षियों को पागल बना दी है, सिर्फ कपड़ा उतार के घूमना बाकी है पांडे जी।
आप इसी तरह का बोल के आप प्रासंगिक हैं, हम काम करके प्रासंगिक हैं।
आप कपड़ा उतरवा दिए हैं भारत के नागरिकों की।
चलिए, बहुत आक्रोश है, इसको कैसे दूर किया जा सकता है?
आलो आलो आलोक जी एक चीज,
हम शिक्षा की बेहतरी को लेकर
यहां दो टाइम
आलोक
के बात कर रहे हैं,
आलोक जी,
जी एक चीज,
होना यह चाहिए बिल्कुल।
आलोक जी।
जब जिस तरीके से आपने भी श्लोक कहा, मैं भी कह रहा हूं जी हाँ, अच्छा ठीक है जी।
आलो आलोक जी एक पांडे जी से एक चीज पूछ ले। पांडे जी हमको ये बता दीजिए, किसी समृद्ध प्रदेश या समृद्ध देश की परिकल्पना जब आप करते हैं तो तीन चीजें बेसिक क्या अच्छी होनी चाहिए, वह है शिक्षा, वह है स्वास्थ्य और वह है रोजगार। तीनों चीजें आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इस देश और प्रदेश से छीन रखी है। कैसे हम परिकल्पना करेंगे कि हमारा देश, हमारा प्रदेश समृद्ध होगा?
अरे साहब, कोरोना संक्रमण काल में जिस तरह से उत्तर प्रदेश सरकार ने स्वास्थ्य की व्यवस्था कराई, दुनिया के दुनिया में उनकी वाहवाही हुई।
अरे कहां पे किया है, कहां पे, किस किस अंतरिक्ष में किया है, किस अंतरिक्ष में किया है, ये तो बताने का प्रयास करें।
और आप तो हंसी उड़ा रहे थे, वैक्सीनेशन नहीं लगाएंगे, अखिलेश जी कह रहे थे हम भाजपा की सुई नहीं लगवाएंगे, हम सब जान बचा रहे थे।
किस जगह पे किया है, किस जगह पे किया है? देखिए, झूठ बोलने से झूठ बोलने से कुछ नहीं होता।
पूरे देश भर में हमारी वाहवाही योगी जी की हो रही थी।
शिक्षा को जिस तरीके से आपने शिक्षा को जिस तरीके से आपने खत्म करने का काम किया है, जिस तरह से युवाओं के रोजगार को खत्म करने बेचने का काम किया है, जिस तरीके से पेपर आज लीक हो रहे हैं, कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के भ्रष्ट भ्रष्टाचारी मंत्री कहीं ना कहीं उन नौकरियों को बेचने का काम किए हैं।
और जिस तरह से हमने अन्न दिया अस्सी करोड़ लोगों को कोरोना संक्रमण काल में, उसमें आप खाली ट्वीट कर रहे थे। सबसे बढ़िया व्यवस्था हमारी सरकार ने कराई, स्वास्थ्य की व्यवस्था।
यह
चलिए, लेकिन
आज
पेपर लीक
कुल
उत्तर
नहीं है,
मिलाकर
प्रदेश में
आपके भ्रष्टाचार
के ये संदेशा
बारहवां नंबर पे
का एक।
क्यों जा रहा है, वजीफे पर रोक तो सियासत शुरू।
रोजगार लगाने में उत्तर प्रदेश था।
सुनिए अशोक जी, लगातार हमें फोकस इस बात पर करना है कि शिक्षा को बेहतर तरीके से दिया जाए।
उत्तर प्रदेश में कोई निवेश करने को तैयार नहीं था, आज दूसरे नंबर पे आ गया है। ये योगी जी की देन है।
और बिल्कुल एशाम न विद्या न तपो न दानम न ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मा ते मृत्युलोके भुवि भारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चिरंती।
तो कोशिश हमें यही करनी चाहिए, जिस विद्या को लेकर कहा जाता है विद्या विनियम ददाती, हमें एक संदेशा देना चाहिए। क्यों विद्या गौतम जी, संदेशा ये जाना चाहिए ना, ना कि सियासत।
विद्या ददाति विनयम।
बिल्कुल आलोक जी, आपने जो कहा बहुत अच्छा, एक श्लोक के माध्यम से आपने इनको ज्ञान देने की कोशिश करी भाजपा वालों को। डबल इंजन की सरकार, और इनको पता है कि शिक्षा की बुनियाद के बिना आप किसी चीज की भी आप कल्प, कल्पना कर नहीं सकते, किसी के भविष्य की, उज्जवल भविष्य की। आपने इतना बड़ा स्कॉलरशिप बंद करके, जैसे अभी पांडे साहब ने कहा कि इनके लिए एक राष्ट्रीय खबर हो जाएगी, महीनों सालों उनकी राष्ट्रीय मीडिया में चलाते रहेंगे, उसके बाद में सीधा एक ही काम इनको करना है कि इस राष्ट्रीय खबर को बना करके आप हिंदू मुस्लिम की तरह से जो वर्ग की राजनीति करते हैं वो करते चले आएंगे। उस राजनीति के बाद में आपको बस वोटों का ध्रुवीकरण करना और अपनी सत्ता में काबिज होने का काम करना है। तो ये जो आप अशोक जी ने अभी हमारे सवालों का कोई जवाब नहीं दिया कि आपने जब स्कॉलरशिप बंद करी है तो उसके पहले आपके पास क्या नीति है। मुझे अशोक पांडे जी से बार बार यही सवाल है। और आपको स्कॉलरशिप बंद करने की बड़ी जल्दी पड़ी हुई थी और प्रदेश के अंदर बेरोजगार को लेकर के
भाई उन्होंने आश्वस्त तो किया कि कुछ बेहतर चीजें इसमें अमेंडमेंट बदलाव किया जाएगा बहुत जल्दी।
बदलाव की बात तो बताएं आलोक साहब, हम तो पूछ रहे हैं अशोक साहब से कि बदलाव करेंगे क्या, आपके पास नीति है?
अच्छा, यही सवाल तो हम भी अशोक जी से पूछ रहे हैं। अशोक जी, जिस
बार बार हमारा
मैं
बदलाव की बात
सवाल ही यही है कि आपके पास नीति
बार बार तो बता
आप कर रहे हैं
क्या है?
रहा हूँ।
वो बता दीजिए, तो मुझे लगता है कि सारी जो जिज्ञासाएं हैं वो सब यहीं के यहीं शांत हो जाएंगी, मुझे
आ, तो सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी।
अरे साहब,
बिल्कुल
लगता है। हाँ चलिए, अब सुनिए तो अब सुनिए तो अशोक जी
अभी इन्होंने झूठ की पर
अशोक साहब, आपको हमारे सवाल का एक जवाब देने की जरूरत है बस।
को। अशोक जी, अब सब लोग आपको सुनना चाहते हैं, इंक्लूडिंग मी।
हो तब ना सुना जाए, इनके पास
हाँ नहीं नहीं, कुछ तो प्लान
जब आपके
है क्या?
होगा भाई, यूं ही थोड़ी ना कहा है कि बदलाव कर।
है क्या? कुछ नहीं है इनके पास सुनाने के लिए।
आपने किसी भी अच्छी चीज को बंद करके, आपने किसी भी अच्छी एक एक अच्छी शिक्षा नीति को या अच्छे एक कार्य को बंद करके आप फिर कह रहे हैं हम इससे अच्छा करके दिखाएंगे। अरे आप उससे अच्छा लेकर के आए तो पहले उसे प्रस्तुत करिए ना कि मैं इससे बेहतर लेकर के आया हूं प्रदेश में और मदरसों को लेकर के, अब इसके बाद में मैं इस योजना को लागू करूंगा। यानी इसका मतलब है कि आपने सीधा सीधा ये संदेश देने की कोशिश करी कि मदरसों में जो पढ़ाया जाता है वो मुसलमान मुसलमान बहुत खराब पढ़ाते हैं। इसी तरह आपने एक और राजनीति अभी बीच में करी, पसमंदा मुसलमानों को लेकर के आपने विभाजन करने का काम किया। आपका वही नीति है जैसे अंग्रेजों के समय में चली आ रही थी कि फूट डालो राज करो। अब देश में प्रदेश में आपको यही काम करना है और सर जनता है बहुत जल्दी होश में आकर के आपको होश में दिलाने का काम करेगी।
चलिए जल्दी से अशोक जी अब इस सवाल का जवाब दे दीजिए, मैं आपको बस सुनूंगा बस, ठीक है, और सारे मेहमानों से कहूंगा विपक्ष को सुने।
बिल्कुल
अब अशोक जी क्या जवाब? जी हाँ चलिए ठीक है ठीक है, अब
जवाब होगा तब ना देंगे,
जी
देखिए आपको बता
कुछ तो
जी जवाब बिल्कुल
दे,
होगा, ठीक है सुनेंगे अब।
इन लोगों ने पहला आरोप लगाया कि मुस्लिम और दूरियां बढ़ाने का काम।
बोलेंगे क्या ये?
अरे साहब, मेरी जो हमारी पार्टी सरकार की जो भी योजनाएं हैं, क्या हमने हिंदू मुसलमान देखा? आयुष्मान योजना में हिंदू मुसलमान देखा?
आप बताइएगा ना कितने आयुष्मान कार्ड बने मुसलमानों के, बताइएगा।
हमने जन धन योजना में हिंदू मुसलमान देखा?
मैं मैं मैं, मैं सूचना के अधिकार में पूछती हूँ तो आप बताइए, मुझे जवाब दीजिए।
क्या हमने गरीबों को मकान दिया हिंदू मुसलमान देखा?
अशोक साहब मुझे जवाब दीजिएगा, कितने मकान दिए आपने, आपने कितने मकान दिए, कितने आयुष कार्ड बनाए?
शौचालय दिया हिंदू मुसलमान देखा? हमारी सारी योजनाओं का लाभ सबसे ज्यादा मुस्लिम भाई ले रहे हैं।
अशोक साहब मेरा सवाल आपसे है कि आपने कितने मकान बनाए, कितने आयुष कार्ड बनाए हैं स्वास्थ्य के लिए?
उत्तर प्रदेश में मदरसों की व्यवस्था हम सुसज्जित करना, देखिए चिल्ला रही है, ये इसलिए चिल्ला रही है, यही थी जो ब्राह्मण ठाकुर हो चार इनको मारो जूते चार कहने वाली आज आरोप लगा रही है कि विभाजन कर रहे हैं।
आप खाली बोल रहे हैं और आपके फाइलों में चल रहा है, आपका गिनती में नहीं है। सूचना के अधिकार में पूछ के आपको बताऊंगी, लेकिन वहां भी आप गलत सूचना हमको दे देंगे।
ये जूता वाले लोग अब हमें सिखा रहे हैं।
मैं बस बसपा पार्टी की तरफ से हूं, मैं आपको बताना चाहती हूं कि बहन मायावती जी ने मदरसों में मान्यता दिलाने का काम किया था।
ये जब बोल रही है लगता है शैतान हनुमान चालीसा पढ़ रहा हो।
अशोक साहब मेरे एक भी सवाल का जवाब दे दे तो मैं जान जाऊं कि आपने नई नीति क्या लेके आए हैं।
बिल्कुल मैं दे रहा हूँ, आप चुप रहिए, पहले मैं दूंगा।
आप सिर्फ एक सवाल का जवाब दीजिए कि आपके पास नई नीति है क्या? जो आपने स्कॉलरशिप बंद करी उससे बेहतर नीति बताने का काम करें मुझे बस।
हमारी नीति सुनिए,
देश को तोड़ो नीति
हमारी
आप बताइए अशोक साहब, बस एक ही सवाल का
है, जोड़ो नीति है ही नहीं है। देश को तोड़ने
हमारी जोड़ो
मुझे बार बार जवाब चाहिए
वाली नीति है
नीति
आपसे।
इनके पास, जोड़ने वाली कोई नीति ही नहीं है।
है, उसी का फायदा लेके अब आप तोड़ो कर रहे हैं दोनों तीनों लोग बैठ के, ये
बताएंगे कहां से ये?
वाह
सारी झूठ झूठ की
तोड़ो
वाह, क्या क्या
आपकी
इसीलिए कि मुस्लिम हमारे तरफ आ जाए, मुस्लिम हमारे तरफ आ जाए।
डिबेट चल रही है, देश की बात हो रही है, अंतर्राष्ट्रीय खबरों की बात हो रही है, लेकिन उन छात्रों की कोई भी बात नहीं कर रहा है।
हम हिंदू मुसलमान नहीं करते, हम अबुआई नहीं करते, हम एक टू जेड हमारा है, हमें जान से प्यारा है वाले लोग हैं हम लोग।
प्रभाकर जी, छह लाख छात्रों का फर्क पड़ेगा इस मसले को लेकर के, इस पर कोई चर्चा नहीं कर रहा, कोई सवाल नहीं आया, ना किसी ने सत्ता पक्ष की तरफ से ना विपक्ष की तरफ से। जरा मैं आपसे टिप्पणी चाहूंगा इस पर जी।
बिल्कुल।
छह लाख छात्रों का सवाल है यहां पर वजीफे को। जी प्रभाकर जी।
ऐसा है आलोक जी की दो तीन बुनियादी बातें इसमें हैं।
हम्म हम्म
यह सरकार न घोषणा करे, यह सरकार अपनी कर्मठता को लक्षित करते हुए प्रदर्शित न करे, न दे एक हाथ में कंप्यूटर। अगर वह मदरसे के छात्र सिर्फ कुरान ही पढ़ते हैं, मैं जानता हूं आलोक जी कि कुरान में पारंगत होने के साथ साथ हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी में शोध विद्यार्थी और पी एच डी लड़के हैं मुसलमानों के।
हम्म
कुरान के मर्मज्ञ होने के साथ साथ डॉक्टर इंजीनियर्स हैं वो। व्यावसायिक शिक्षा पर कभी धार्मिक शिक्षा बाधित नहीं करती है, बल्कि व्यावसायिक शिक्षा और निखरती है उस धार्मिक शिक्षा की ऊर्जा से। इसमें भारतीय जनता पार्टी कहती क्या है कि मदरसों में जिहाद पढ़ाया जा, क्या कहते हैं उसको, जिहाद के विषय में पढ़ाया जाता है।
हम कहाँ कहते
आप सुनिए पांडे, सुन लीजिए, अगर पांडे जी जिहाद भी पढ़ाया जाता है तो जिहाद नाम को कलंकित करने वाली भारतीय जनता पार्टी ही है।
कहीं कहीं देखिए ऐसा हुआ भी तो है।
आलोक जी, जिहाद का शाब्दिक अर्थ है पवित्र लड़ाई, पवित्र लड़ाई। जिहाद का शाब्दिक अर्थ कट्टरता नहीं है। जिहाद का शाब्दिक अर्थ है कि अपने धर्म का अनुगामिनी होकर, अनुषांगिक होकर किसी को हार्म पहुंचाना नहीं है। अगर आप लैपटॉप उनको न भी दें, कुछ न दें उनको, जो उनको सत्तर रुपए की वजीफा थी, आलोक जी ने बहुत बड़ी बात कहा पांडे जी कि भाई ये चर्चा इस बात पर हो कि छह लाख विद्यार्थियों को होगा क्या। आज आपको शाम का भोजन न दिया जाए। अब बहुत बढ़िया मैं कहूं कि पांडे साहब कल जो है रसमलाई, पूड़ी, पूड़ा, कचौड़ी, मार व्यंजनों का नाम दे दूं तो <coughs> क्या आप तृप्त हो जाएंगे? आप बहुत अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं कि उनके लिए बहुत विस्तारित, बहुत क्या कहते हैं अलंकृत, बहुत ही अपेक्षित योजना को लागू करने हम जा रहे हैं।
हम्म
अरे भाई, हवा में कहाँ की योजना है वो, कहाँ लागू कर रहे हैं?
अरे कर देंगे देखिए।
सुनिए पांडे सुनिए, पांडे साहब सुनिए, वह विद्यार्थी जो है महात्मा गांधी नहीं है कि एक झापड़ मारो दूसरा गाल भी दे दो। वो विद्यार्थी हैं, उनका आपने काट कर, तो मैं कह तो रहा हूं कि यह जो है राष्ट्रीय खबर बनने के लिए, और हिंदू मुसलमान दो हज़ार चौबीस में चुनाव है, कई प्रदेशों में चुनाव चल रहा है, यह मैसेज जा रहा है हिंदू मुसलमान करने के लिए पांडे जी, और आप एकांकी या व्यक्तिगत तौर पर, क्या मैं बयानबाजी नहीं सुनता हूं कि आप लोगों की भावना और कितना सम्मान रहता है उस वर्ग के विषय में, उस भारत की बुनियाद को।
जी
और अंतिम बात कहूंगा पांडे जी, गोडसे की पूजा करने वाले गांधी के अनुयायी गांधी के अनुयायी नहीं हो सकते हैं। तो आप उपासक किसके हैं, इस बात को भी सोचना हम लोगों को है ना कि आप उपासक किसके हैं।
चलिए, लेकिन कौन उपासक किसका है मुद्दा ये भी नहीं है। मुद्दा ये है कि वो छह लाख छात्रों के भविष्य का सवाल, और भले कोई बहुत ज्यादा रकम नहीं है, उससे कोई सुविधाएं अन्य मिलती रहेंगी, लेकिन मेरा सवाल यही है आपसे अशोक पांडे जी कि कुल मिलाकर के पहले शायद इसका समस्या का समाधान आ जाता, कुछ तत्कालीन शायद बताते तो ज्यादा बेहतर होता और विपक्ष को भी सवाल उठाने का मौका ना मिलता।
देखिए, आपको हमने बताया कि हम एक तरफ एक हाथ में कुरान तो दूसरे में कंप्यूटर देने वाले लोग हैं, और दूसरी बात है हम सुसज्जित व्यवस्था करा रहे हैं।
हम्म
हम तो कह रहे हैं कि यह मुल्क
हम्म
अरे आपने तो टैबलेट देने के लिए कहा था, आपने टैबलेट देने के लिए छात्रों को कहा था, कहाँ है टैबलेट?
तुलसी का है, कबीर का है, दोनों का बराबर का है। हम उनकी व्यवस्था सुसज्जित कर रहे हैं, ये उन्हें भड़काने का काम कर रहे हैं।
वो झूठ बोलते हैं, झूठ बोलते हैं आप।
दूसरी बात रही अनुदान की बात, तो निश्चित तौर पे वजीफे की बात, उससे अच्छी व्यवस्था हम करने वाले हैं।
केवल झूठ बोलने से केवल झूठ बोलने से उत्तर प्रदेश का विकास नहीं हो सकता। आप लोगों ने टैबलेट देने के लिए कहा था कि नहीं कहा था?
देखिएगा, नहीं करेंगे तो बताइएगा। ये वही डरवाने वाले लोग हैं कि अरे राम मंदिर बनेगा तो दुनिया में कत्लेआम हो गया, अदालत के आदेश से राम मंदिर बनने लगा।
कहाँ है छात्रों का टैबलेट? इनके यह छात्रों के भविष्य को सुधार ही नहीं सकते हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने हर छात्रों के हाथ में कंप्यूटर देने को कहा था और कंप्यूटर दिया।
अरे बाप रे बाप, तलाक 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 को हटाएंगे तो इस देश में खून बह जाएगा।
आज देखिए उसी कंप्यूटर से हर छात्र, जो जिस छात्र के पास भी कंप्यूटर है वह छात्र कहीं ना कहीं वह पढ़ाई कर रहा है और अपने कंपटीशन की तैयारी कर रहा है, वह जो है रोजगार की तलाश कर रहा है।
तलाक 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 भी हमने हटा दिया। अरे तीन सौ सत्तर हटेगी तो खून बह जाएगा, तीन सौ सत्तर भी हटा दिया। ऐसे ही मदरसों को हम सुसज्जित कर देंगे, आधुनिक तकनीक से कर देंगे।
इन लोगों ने उस हाथ से कंप्यूटर छीनने का काम किया है, क्योंकि यह चाहते ही नहीं है कि छात्र
ये लोग चिल्लाते रहेंगे, ये लोग खाली मुस्लिम तुष्टिकरण करने वाले लोग हैं।
जी
पढ़े। जितनी परीक्षाएं हुई हैं सारी लीक हुई हैं, सबको इनके भ्रष्टाचारी मंत्रियों ने कहीं न कहीं लील लिया है।
चलिए, ये तमाम सारे ऐसे सवाल हैं जिसको देना होगा, लेकिन मैं विद्या गौतम जी आपके पास आ रहा हूं, आपसे मैं आज एक सुझाव मांग रहा हूं। अगर आप होती जगह पर किस तरीके का फैसला लेती और क्या सरकार से उम्मीद करें, जल्दी से आप बताइए, मैं आपकी चाहूंगा।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं बसपा के नाते में जी बिल्कुल बहुजन समाज पार्टी के नाते बहन मायावती जी की सरकार के आदर्शों को मानते हुए मैं, मेरी सरकार होती, हमारी सरकार होती तो निश्चित निश्चित रूप से बहन मायावती जी मदरसों की जांच कराती और यदि कराने की जरूरत पड़ती जांच कराती, उसके बाद में जो बेहतर काम करता उसे प्रोत्साहन देती और जो मदरसे
मैं बहुत स्वस्थ बहस करा रहा हूं जी।
हाँ, यही हम करेंगे।
कमजोर थे उनके लिए प्रोत्साहन के लिए और काम किया जाता। क्योंकि मदरसों में सिर्फ जिहाद ही नहीं पढ़ाया जाता, मदरसों में धर्म और शिक्षा और तमाम ऐसे विषयों को पढ़ाया जाता है, हिंदी इंग्लिश सिर्फ ये।
बिल्कुल, यहां पर सवाल ये मदरसों को लेकर के अभी सवाल नहीं उठ रहा है, मदरसों में मिलने वाली सुविधाएं, क्योंकि हमारा मुद्दा मदरसों को लेकर के नहीं कि मदरसों में तो हमारे पूर्व राष्ट्रपति ए पी जे अब्दुल कलाम तक ने वहां से शिक्षा की तालीम ली है वहां पर।
और वो छह लाख, उन छह लाख लोगों के भविष्य के लिए। बिल्कुल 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 बिल्कुल
मुद्दा ये नहीं, मुद्दा सुविधाओं को लेकर के।
बिल्कुल।
मैं अशोक जी एक फाइनल कमेंट आज की डिबेट का आपसे चाहूंगा। जो तमाम सारे सवाल उठ रहे हैं, आपने कहा कि एक बदलाव होगा, कोई योजना में कुछ अच्छा होगा, तो किस तरीके का बदलाव होगा, कितनी जल्दी आ सकता है जल्दी से, और एक ये संदेशा जा रहा है विपक्ष में कि एक खास वर्ग को टारगेट किया जा रहा है, ऐसा संदेशा
बस हाँ, एक ही सवाल का जवाब दे दे बस।
देखिए हम,
ना जाए। जी फाइनल कमेंट।
गुजरात चुनाव की हार है, उसी का डर है
हमारा हमारा उत्तर
जी
यह।
हमारा उत्तर बसपा के साथी बसपा के प्रवक्ता नहीं दे दिया।
चलिए सुनिए एक फाइनल कमेंट। जी
मेरा कहना है कि जैसे इन्होंने कहा हम जांच कराते हैं, उनको सारी व्यवस्था देते, उनकी सरकार नहीं है, वो एक एम एल ए की सर पे आ गई है तो करती, ये नहीं होता कि न मेरे समय, लेकिन हम लोगों की सरकार है, हम जांच कर रहे हैं, सारी व्यवस्था करेंगे, आधुनिक तकनीक से लैस करेंगे, ये हम आपके सामने
एक एम एल ए नहीं, जितने लेके बैठे हो सब हमारे एम एल ए हैं, हमारी पाठशाला से गए हुए हैं। आपको तो तोड़ो वाली राजनीति पहले से करनी आती है, आप तो तोड़ो वाली राजनीति पहले ही करते हैं।
ए पंडित जी, बड़ा विचित्र, बड़ा विचित्र स्थिति आपकी हो गई।
कहना चाहते हैं।
आपके आप हमारा एक ही आप पर भारी है, बसपा का एक एम एल ए ही आप
सब सब इनके यहाँ से गए हैं, अब कहाँ जाएंगे आप?
तो ये उधार ये उधार की पाठशाला चलाते हैं।
पर भारी है अशोक साहब, विपक्ष का तो एक ही एम एल ए भारी है। बिल्कुल, हम लोग
मैनपुरी में
वाकई।
मेडिकल सारी
चुनाव लड़ा रहे वो भी उधार का
बिल्कुल
व्यवस्था बढ़िया करेंगे,
प्रत्याशी है। मैनपुरी
लोकतंत्र में
आप मुस्लिम को
में चुनाव लड़ा रहे वो भी उधार
लोकतंत्र में एक एम एल ए भी
भड़काते
का
काफी होता है,
रहिए,
प्रत्याशी है।
और
आपकी जानकारी के लिए
इनके पास
भाई
विश्वविद्यालय बन गया।
बता
उनका
लगाते
दें।
पंच लाइन
रहेंगे,
इनके पास नेता ही नहीं।
यही है, जो भी प्यार से मिला हम उसी के हो लिए।
पसमानदा मुसलमानों की व्यवस्था करते रहेंगे।
चलिए आप सब मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रभाकर पांडे जी आपका भी, विद्या गौतम जी आपका भी, विनय सिंह बिन्नू जी आपका भी और अशोक पांडे जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो कुल मिलाकर मदरसों में मिलने वाली स्कॉलरशिप को लेकर के सवाल तमाम सारे उठ रहे हैं, लेकिन आज आश्वासन इतना ही दिया गया सरकार।